Hello friends, welcome back to my YouTube channel VM Lucknow kites. और दोस्तों मैं हूं राजेश। जैसा आप लोग हमको सपोर्ट कर रहे हैं, प्यार कर रहे हैं चैनल को, बहुत बहुत दिल से thank you कहता हूं आप लोगों को। और इसीलिए लगातार मेरी कोशिश रहती है कि आप लोगों के लिए कुछ बेहतर और कुछ बढ़िया लाया जाए। कई बार मैं इधर patang के कारखाने पे जा रहा हूं, लगातार जुड़ रहा हूं और एक बार फिर हम लोग एक बहुत पुराने patang के कारखाने से जुड़ गए हैं। RANU KITE MAKER के नाम से जाना जाता है कारखाना। रानू भाई हमारे सामने बैठे हैं और रानू भाई के पिताजी जो हैं पप्पू भाई के नाम से काफ़ी लगभग तीस साल से ज़्यादा हो गए काम करते हुए patang का। लेकिन पुराने उस्ताद हैं, लेकिन प्राइस के मामले में आज भी आपको बहुत कम प्राइस पे प्रोवाइड करा रहे हैं। एक अच्छी patang pauna या अद्धी हो, उसका एक क्या प्राइस होना चाहिए, अभी इस बातों पे चर्चा होगी, मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। और जुड़े रहेंगे vm lucknow kites से तो आपको लगातार RANU KITE MAKER की अपडेट मिलती रहेगी। क्या नया आया है पंद्रह अगस्त पे, क्या कलेक्शन कर रहे हैं, किस प्राइस में आपको प्रोवाइड करा रहे हैं, वो सब दिखाता हूँ। तो चलिए, तो वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियोस को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा।
तो लाइन से मिलेगा।
और मैं आपको अभी पूरी अपडेट दूंगा RANU KITE MAKER की कौन-कौन से फर्मे, कौन सी पतंगे और किस प्राइस में कैसे मिलेंगी। रानू भैया नमस्कार जी, काफ़ी दिनों बाद आए हैं आप।
नमस्कार।
और ये बताइए, patang का कारखाना आपका कहाँ पे है लखनऊ में?
मोनीपुरवा हुसैनाबाद में मोती मस्जिद वाली गली।
एड्रेस बता रहे हैं, अगर आप लोग चाहते हैं कि RANU KITE MAKER के कारखाने पे आए तो एड्रेस जो बताया है, और इसके साथ ही स्क्रीन पे नंबर रहेगा रानू भाई का। अगर आपको कोई परेशानी होती है तो आप लोग कॉल कर सकते हैं। और रानू भाई, लगभग कब से आप काम कर रहे हैं patang का?
हमें तो हो गए सात आठ साल।
सात आठ साल से आप बना रहे हैं patang, तो इतना टाइम काफ़ी होता है एक अच्छे मेकर को तैयार होने में।
जी।
अब आप सकते हैं कि एक साल में ही आदमी काफ़ी अच्छा काम करता है। सात आठ साल से रानू भाई काम कर रहे हैं। तो चलिए पहले सबसे पहले patang दिखाऊंगा, तब आप खुद जानेंगे। रानू भाई, अद्धी और pauna दोनों बनता है कारखाने पे। कारखाना शब्द मैं यूज कर रहा हूं क्योंकि RANU KITE MAKER के नाम से patang आती है, और कारखाना इसलिए कह रहा हूं क्योंकि यहाँ पे उस्ताद जो हमारे पप्पू भाई हैं, तीस साल से ज्यादा से काम कर रहे हैं, और रानू भाई, और दोनों की एक ही patang आती है, एक, एक जैसा काम होता है, इसी का मतलब कारखाना कहलाता है। अगर पर्टिकुलर अलग-अलग पतंगे आती तो मैं सिर्फ KITE MAKER ही कहता। तो चलिए रानू भाई दिखाइए क्या patang है।
ये अद्धी है।
हमको जितनी भी आपके फर्मे हो और जो जो प्राइस हो बताएंगे ना, प्राइस सब पता चलेगा।
जी जी जी।
पहले फर्मा देखते हैं, डिजाइन देखते हैं, और 15 अगस्त के लिए अगर कुछ खास कर रहे हो तो वो भी बता दीजिएगा।
वो अभी तैयार नहीं है, वो अगली वीडियो में बनवाएंगे।
चलिए नेक्स्ट वीडियो जुड़े रहेंगे तो आपको मिलेगा। बढ़िया फर्मा है, गोल फर्मे की अद्धी है, बहुत ही अच्छा है।
जी जी।
बीच में एक बद्दी डाली है।
जी।
इस डिजाइन को कुछ कहते हैं क्या?
बद्दीदार बोलते हैं।
बद्दीदार कहते हैं। ठीक है, पहला आर्टिकल हमने देखा, गोल फर्मे की अद्धी है आपकी। अद्धी ही दिखा दिए पहले जितनी भी अगर हो, फिर हम पौने पे आ जाएंगे।
ये भी अद्धी है।
ये भी अद्धी है, वही फर्मा है ये भी गोल फर्मे पे।
जी। जी।
तो दिखाया इसलिए जा रहा वो बद्दीदार थी, ये पट्टी और साथ में परी, मतलब डबल कलर में जोड़ा है।
जी, पट्टीदार पट्टीदार।
तो रंगीन में भी आप काम करते हैं, इसका मतलब जो भी
जी जी। रंगीन में खाली दो चीज़ें नहीं करते, एक नखुनियल चांद और एक अल्फ़ाबेट।
जी। अच्छा, नकुलियल चांद और अल्फाबेट, जो भी patang आप दिखा रहे हैं वही patang दिखा रहे हैं जो आप बना देंगे, या ऐसा तो नहीं है कि वीडियो के लिए दिखा रहे हो बाद में कहें कोई ऑर्डर करे तो नहीं बनने पाए।
जी, बाकी सब बन जाए। जी। जी। नहीं नहीं, हम आपसे बोले तो खाली दो चीज़ें नहीं बनेंगी।
बता दिया रानू भाई ने, तो आप लोग जब जान रहे हैं बाकी सारे डिजाइन बन जाएंगे। ठीक है, और दिखाइए डिजाइन कौन कौन से बना रहे हैं हम। ये आपके गोली फर्मे हैं।
जी।
ये देखिए गोल फर्मे में अलग अलग कलर में जोड़ा गया है। अभी हम लोग कमानी की भी बात करेंगे, रानू भाई से पूछेंगे किस तरह की कमानी यूज करते हैं, डिटेल में पूरी एक एक चीज आपको पलटाई के बारे में बताया जाएगा। तो अद्धी का भी हम लोग जिक्र कर रहे हैं। अभी आपने अद्धी का हमको एक गोल फर्मा दिखाया है रानू भाई, और भी फर्मे हैं क्या?
जी। और है मगर तैयार नहीं, ये ऑर्डर की थी।
अच्छा ठीक है, और कितने फर्मे हैं अद्धी के?
जी। वैसे तो मेरे पास दो फर्म तीन फर्म है।
तीन है अद्धी के। तो अभी एक ही था जो गोल फर्मा आपने दिखाया है। चलिए अभी हम लोग जिक्र करेंगे उस पर। तो पहले आइए, तो आगे बढ़ने से पहले हमको जो अद्धी आपने दिखाई थी उसका प्राइस बता दीजिए।
इसका इसका अट्ठारह रुपये का है।
जी, अट्ठारह रुपए है प्राइस।
जी।
प्लेन patang की बात कर रहे हैं या ये ऐसी ही patang?
नहीं, ये ऐसी
सेम patang अगर आपको चाहिए हो तो अट्ठारह रुपए में गोल फर्मे की अद्धी मिल जाएगी। अगर प्लेन होगी तो क्या कुछ कम होगा दाम?
नहीं, प्लेन हो या रंगीन हो इसमें।
इसमें एक ही प्राइस। गुड, ये यहाँ पे बहुत अच्छी सोच है। आप प्लेन चाहते हैं तो प्लेन बन जाएगी, रंगीन चाहते हैं रंगीन बन जाएगी, प्राइस वही रहेगा, और मिक्स चाहेंगे तो थोड़ी मिक्स करके मिल जाएगी। बहुत बढ़िया, ठीक है। चलिए अब पौने पे हम लोग आ जाते हैं।
ये गोल फर्म है।
गोल फर्मे पे पौना है। टूर्नामेंट साइज है या नहीं है?
जी जी जी।
टूर्नामेंट है।
जी।
टूर्नामेंट का मतलब ये होता है साढ़े छब्बीस से सत्ताईस कमानी और तेईस से साढ़े तेईस ठड्डा, यही होता है ना टूर्नामेंट साइज।
जी।
तो टूर्नामेंट साइज है, आप टूर्नामेंट में लड़ा सकते हैं। और मैदानी patang कहना नहीं, जब टूर्नामेंट में लड़ेगी तो कहीं भी लड़ेगी patang. जी, चांद बनाया गया है, पौने में भी आपके पास क्या फर्मे हैं?
दो फर्मे हैं।
पतंग अच्छी लग रही है, कमानी आपने बढ़िया यूज़ की गई है इसमें। एक बार कमानी हम दिखा दे करीब से, काफ़ी अच्छा काम लग रहा है। और रानू भाई काफ़ी बढ़िया काम कर रहे हैं, पतंगों पे मेहनत करते हैं। अभी आपको प्राइस पता चलेगा, डिज़ाइन देखिए पहले कौन कौन से डिज़ाइन बन सकते हैं। कलर कॉम्बिनेशन काले में काला पत्ता था और यही काले में जो है आपने ये कौन सा कलर कहेगा, गुलाबी कह सकते हैं, जो भी कलर है सामने डिस्प्ले हो रहा है आपके।
गुलाबी।
बहुत ही बढ़िया खूबसूरत काम लग रहा है। ये भी वही फर्मा है।
जी।
ये क्या फर्मा बदल दिया है?
नहीं, ये भी वही है।
वही फर्मा है।
जी।
बहुत बढ़िया लग रहा है, क्या खूबसूरत काम किया गया है। सितारा बना है, उसमें चांद बना था, इसमें सितारा बना है, लेकिन साथ में मांग भी बनी हुई है।
जी। मांगा
डबल काम किया गया है। फिलहाल कमानी की क्वालिटी, कमानी कहाँ से मंगा रहे हैं रानू भाई आप?
वो तो मेरी तुलसीपुर से भी है और फर्रुखाबाद से भी आती है।
जी, फरुखाबाद और तुलसीपुर दोनों जगह से आती। फरुखाबाद की क्या ज्यादा अच्छी होती कमानी?
जी।
ओके, तो जी अच्छी पतंग है, रेंज की पतंग है कि बढ़िया काम किया गया है, खूबसूरत। क्या प्राइस और फर्मा है दूसरा इस समय?
जी।
अभी और फर्मा पहले देख लेते हैं, फिर हम लोग प्राइस की बात कर लेंगे।
ये मेरा लंबा।
ये देखिए आ गया है, खूबसूरत काम है, क्योंकि ज्यादा खिलाड़ी ये फर्मा पसंद करते हैं हमें लगता है, या वो वाला बताइए रानू भाई।
नहीं, ज़्यादातर तो ये वाला है।
<laughs> क्योंकि हमने देखा स्पीड के खिलाड़ी हैं, हर समय टूर्नामेंट जो मैदानी शौक करते हैं वो ज़्यादातर यही फर्मा यूज़ करते हैं। बहुत अच्छा काम होता है। और इसमें देखिए कमानी काफ़ी आपने किनारे से बारीक की है, क्यों किया है इसको ऐसा, क्या सोच के?
जी। वो चाल ढाल उसकी अलग ही होती है।
चाल बनाने के लिए देखिए यहाँ पे दिख रहा है कितनी बारीक कमानी की गई है, ताकि पतंग की चाल तेज हो जाए, स्पीड बढ़ जाए पतंग में। मांगदार है, पौना है आपका लंबे फर्मे का।
जी। जी जी।
कितने का है प्राइस?
इसका इसका प्लेन अट्ठारह रुपये का है।
प्लेन अट्ठारह रुपए का है। मांग बनी होगी तो मांग का अलग से चार्ज होगा, जो चार्ज होगा एकदम रीजनेबल प्राइस होगा, कुछ परेशान होने की ज़रूरत नहीं है।
उसका अलग पड़ जाता है।
ऐसा नहीं है कि बताया नहीं जाता है, क्योंकि बहुत सारे लोग अपनी अपनी तरीके से बात करते हैं।
जी जी।
आप लोग कॉल कर लीजिएगा। अट्ठारह रुपए में आपको प्लेन पतंग मिल जाएगी।
जी जी।
ठीक है, गोल फर्मा बताइए हमको, गोल फर्मा दिखा दिए एक बार, कौन सा था आपका? यही वाला था।
जी।
ये कितने का मिलेगा किसी को?
ये प्लेन उन्नीस का है।
अट्ठारह और उन्नीस दो ही दाम है।
जी।
बाकी अगर आप दो तीन डिज़ाइन चाहेंगे, जो भी डिज़ाइन चाहेंगे वो बनेंगे, उसी हिसाब से प्राइस थोड़ा सा बढ़ जाएगा, बहुत ज़्यादा फर्क नहीं होगा।
जी जी। जी जी जी।
जी, तो क्यों ऐसी सस्ती कमानी क्यों नहीं यूज़ करते हैं?
बात वही आ जाती है, अगर हम महंगी लें सस्ती लें, अभी सस्ती लेंगे तो आधी से ज़्यादा ख़राब भी निकल जाती है।
जी, बहुत अच्छी बात है। और आप लोगों को देखिए अच्छा शौक करा रहे हैं, मतलब कोशिश की जाती है कि थोड़ी सी अच्छी क्वालिटी की कमानी लगे, ज़्यादा लंबी पतंग चले, बहुत जल्दी ख़राब ना हो जाए। और
रेट मेरे पहले भी वही थे, आज भी वही है।
<laughs> पलटाई महंगी हो गई उससे नहीं मतलब है, पहले दो रुपए भी जाती थी, अब लगभग पाँच रुपए के आसपास अच्छी पलटाई है।
पलटाई महंगी हो गई उससे नहीं मतलब।
और आप फर्मा देखिए, प्राइस उन्नीस ही रुपए है। अगर आप प्लेन पतंग लेंगे, चाहे जितनी ले, सब उन्नीस रुपए में।
ये कोई बाहर से आपको ऑर्डर करेगा तो भिजवा देंगे उसको।
जी जी।
अगर आप लोग विजिट करेंगे। रानू भाई एक चीज और अधूरी रह गई है, कितनी पतंगे कोई बाहर से अगर कोई मंगाए तो लगभग कितनी पतंगे?
जी। वो अगर सौ भी बोलेगा, पचास बोलेगा, हम भेज देंगे, मगर उसको किराया तो उतना ही पड़ेगा।
तो आप लोग समझिएगा, रानू भाई की तरफ से कोई वो नहीं है। पचास पतंग कहेंगे वो भी भिजवाएंगे आप लोगों के लिए तो, लेकिन किराया आपको ज़्यादा पड़ता है, इसलिए कहा जाता है कि कोशिश करिए कि कम से कम दो सौ पतंग होनी चाहिए।
क्योंकि पड़ेगा आप उनको नहीं।
जी, प्राइस उतना ही लगना है, तो आपको जब ज़्यादा क्वांटिटी होगी तो वही चीज़ रिड्यूस हो जाएगी, तो पतंग में बहुत ज़्यादा फर्क नहीं आएगा। और जो लोग आपके कारखाने पे आके लेना चाहेंगे उनको कम से कम कितनी पतंगें मिल जाएंगी?
जी। वो दस बोलेंगे, हम दस दे देंगे।
<laughs> ज़रूर विजिट करिएगा। ये सब पतंगे अट्ठारह और उन्नीस रुपए का जो फर्मा है, बहुत ही खूबसूरत पतंगे हैं। इसके लिए आप लोग ज़रूर कारखाने पे आके देखिएगा, मुझको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि पतंग आपको कैसी लग रही है।
ये मेरे विकास भाई की हैं बनारस।
बनारस जा रही है विकास भाई के लिए। बहुत खूबसूरत खूबसूरत काम किया गया है, चांद बढ़िया बनाया गया है, नीचे कॉम्बिनेशन पत्ते का बहुत खूबसूरत रखा गया है। तो चलिए जुड़े रहिए vm lucknow kites से। नीचे लाइक का बटन दबाना मत भूलिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा।